हेलो गाइस, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ Makhana Snack. जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, मखाने में प्रोटीन, फाइबर, आयरन, मैग्नीशियम अनेकों गुणों का स्रोत होता है। इन गुणों की वजह से ये काफ़ी न्यूट्रिएंट स्नैक माना जाता है। ये वेट लॉस, बच्चों और प्रेग्नेंट लेडी, शुगर के मरीजों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। तो चलिए मखाना till स्नैक बनाने के लिए सामग्री देख लेते हैं। हमने till Makhana Snack बनाने के लिए 100 ग्राम मखाने लिए हैं, दो चम्मच गुड़ जो कि हमने तोड़ के लिया है, एक चम्मच घी और हमने दो चम्मच तिल लिए हैं जो कि इस स्नैक को बनाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने गैस पे एक कढ़ाई को चढ़ा दिया है। हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है। अब हम इसमें मखाने डालकर ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। मखानों को लगातार चलाते हुए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए हमारे मखानों का कलर चेंज होने लगा है। अब हम इन्हें थोड़ी देर और रोस्ट करेंगे, फिर चेक करेंगे। अब हम मखानों को चेक कर लेते हैं। तो देखिए हमारे मखाने आसानी से टूट रहे हैं, तो ये अब ड्राई रोस्ट हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। हमने सारे मखानों को कढ़ाई से निकाल लिया है। हमने फिर से कढ़ाई को गैस पे चढ़ा दिया है। हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है। अब हम इसमें एक चम्मच घी डाल देते हैं। हमारा घी मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें गुड़ डाल देते हैं और इसे लगातार चलाते हुए मेल्ट कर लेंगे। इस समय गैस की फ्लेम को धीमा ही रखें, नहीं तो गुड़ जलने लगेगा। तो देखिए हमारा गुड़ मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें तिल डाल देते हैं और इन्हें मिक्स कर देते हैं।
हमारे तिल अच्छे से मिक्स हो गए। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और मखानों को डालकर जल्दी जल्दी मिक्स कर लेंगे। हमारे मखाने अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं और दो मिनट के लिए ठंडा होने रख देते हैं। तो चलिए निकाल लेते हैं। ये देखिए हमारे मखाने हल्के ठंडे हो गए हैं। अब हम इन्हें जल्दी जल्दी अलग कर लेते हैं। ठंडे होने पर ये आपस में चिपक जाएंगे और अलग होने में परेशान करेंगे। ये देखिए हमने सारे मखानों को अलग कर लिया है। अब हम इन्हें एक ट्रे में सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए गाइस, हमारे till Makhana Snack बनकर रेडी है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी रेसिपी को LIKE करें, SHARE करें और कमेंट करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें। तो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। जय हिंद, जय भारत।